एक कॉम्बिनेशन क्रीम दिन में दो बार करके लगाने के लिए देता हूँ। खासकर चौदह दिनों के अंदर इतना इंप्रूवमेंट तो सभी पेशेंट्स से बिल्कुल भी नहीं होता है। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, थोड़ा सा क्रीज के बाहर आके खेलना पड़ता है।
दोस्तों, ये वीडियो सिर्फ आपको जागरूक करने के लिए बनाए जाते हैं। ऐसे कोई भी वीडियोस देख के आप खुद के ऊपर कोई भी treatment का इस्तेमाल ना करें। अगर आपको इस तरीके का या किसी भी तरीके का कोई बीमारी होता है तो एक क्वालिफाइड डॉक्टर को दिखाएं और उनके प्रिस्क्रिप्शन के मुताबिक ही treatment स्टार्ट करें। सेल्फ मेडिकेशन को ऑलवेज अवॉइड करें।
देखिए दोस्तों, ये प्रॉब्लम तो आप सभी को कभी ना कभी हुआ ही होगा। शायद ही ऐसा कोई इंसान होगा जिसको जिंदगी में कभी भी पैर फटने का प्रॉब्लम नहीं हुआ हो। तो चलिए जानते हैं हम कैसे इसको रोक सकते हैं। तो सबसे पहले तो आप लोगों को मैं अपना पैर दिखा देता हूं, वरना आप लोग कहेंगे कि डॉक्टर का खुद का ही पैर फटा हुआ है और वो दूसरों को पैर फटने के बारे में ज्ञान दे रहा है। तो मेरा पैर देखिए थोड़ा सा ड्राई है क्योंकि आज मैंने अभी तक मॉइस्चराइजर नहीं लगाया है, लेकिन ये कहीं पे भी फटा हुआ नहीं है। पहले मेरा पैर बहुत ज्यादा फटा था, लेकिन आ, मैं जब से डर्मेटोलॉजिस्ट बना हूँ मुझे सब कुछ चीज़ें का पता चल गया है कि ये क्यों होता है, कैसे इसे प्रिवेंट करना है। तो उसके बाद से मेरा पैर कभी भी बिल्कुल भी नहीं फटा है। गर्मी में तो फटने का चांस ही नहीं है, विंटर में भी मेरा पैर बिल्कुल भी नहीं फटता है। एक बात आप समझ लीजिए, पैर फटने का मेन रीजन है ड्राइनेस। जब हमारे पैर के नीचे का चमड़ा बहुत ज्यादा ड्राई हो जाता है तब उसका ऊपरी सतह, जिसे स्ट्रेटम कॉर्नियम कहा जाता है, उसका स्ट्रेचेबिलिटी कम हो जाता है। अब पैर के नीचे तो चलने फिरने के दौरान हर वक्त प्रेशर पड़ता ही रहता है, तो उसका स्किन अगर स्ट्रेचेबल नहीं रहेगा तो जाहिर सी बात है कि वो प्रेशर से फट जाएगा। तो इस ड्राइनेस को प्रिवेंट कैसे किया जाए? कुछ लोगों को शायद ऐसा लगता है कि पानी के कांटेक्ट में रहने से स्किन ड्राई नहीं होता है, लेकिन ये बिल्कुल गलत है, बल्कि इसका एकदम ऑपोजिट होता है। जितना ज्यादा कोई पानी में काम करता है और बार-बार उसका पैर भीगता रहता है, उसके स्किन के ऊपर का जो नेचुरल ऑयल है वो उतना ज्यादा जल्दी से चला जाता है, तो उससे पैर और ज्यादा ड्राई हो जाता है। तो सबसे पहले तो बहुत देर तक पैर को भिगा के रखना या बहुत ज्यादा पानी का काम करना आपको बंद करना होगा। नेक्स्ट चीज ये है कि नंगे पैर में आपको बिल्कुल भी घूमना नहीं है। जितना ज्यादा आप नंगे पैर में घूमेंगे उतना ही वो और ज्यादा ड्राई होगा। उसके साथ धूल मिट्टी लगने के वजह से पैर के चमड़े का जो बैरियर फंक्शन है वो भी खराब हो जाएगा। तो मेरे राय में जब आप घर में रहेंगे तब आपको हमेशा चप्पल पहनना है और जब आप घर से बाहर जाएंगे तब हमेशा आपको सॉक्स पहनना है। सॉक्स पहनने से आपको दो फायदे होंगे। एक तो ये आपके पैर से जो पसीना निकलेगा उसको एब्जॉर्ब कर लेगा, तो आपका पैर पसीने से बहुत देर तक भीगा हुआ नहीं रहेगा। और दूसरा ये है कि धूल मिट्टी और एनवायरमेंटल इफेक्ट्स होते हैं उनसे भी ये आपके पैर को बचाएगा। नेक्स्ट पॉइंट ये है कि आपको रेगुलरली एक अच्छा मॉइस्चराइजर यूज करना है। कौन सा मॉइस्चराइजर आपके पैर के लिए अच्छा होगा ये आपके डर्मेटोलॉजिस्ट से ही पूछिए, वही आपको सही से बताएंगे। पर मैं इतना कहूंगा कि इन सिचुएशंस में लोशन से क्रीम्स ज्यादा बेटर काम करते हैं। अब नेक्स्ट पॉइंट है एक्सफोलिएशन। पैर के नीचे जो डेड सेल्स जमा होते रहते हैं उनको अगर आप ठीक से निकालेंगे नहीं तो पैर और ज्यादा ड्राई होगा और ज्यादा फटेगा। तो उसके लिए आपको क्या करना है, हफ्ते में एटलीस्ट एक बार अपने पैर के soles को अच्छे से साबुन लगा के और स्क्रबर के मदद से साफ करना है। इससे वो डेड सेल्स हट जाएंगे। और एक चीज अगर कर पाते हैं तो बहुत अच्छा होगा, थोड़ा सॉफ्ट शूज पहनने की कोशिश कीजिए जिससे आपके पैर के नीचे प्रेशर जितना हो सके कम पड़े। अब treatment पे आते हैं। सबसे पहले आपको जानना होगा कि आपको ऐसा कोई अंदरूनी बीमारी है या नहीं जिसके वजह से पैर बहुत ज्यादा फट सकते हैं, जैसे diabetes या कोई न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम। तो अगर ऐसा कुछ है तो सबसे पहले तो उसका treatment करना होगा। अब देखना होगा कोई सेकेंडरी इंफेक्शन है या नहीं। पैर फटने के वजह से उसमें जो क्रैक्स होते हैं उनसे बैक्टीरिया या फंगस अंदर घुस के सेकेंडरी इंफेक्शन कर सकता है। तो अगर ऐसा कुछ इंफेक्शन आपको है तो उसका प्रॉपर treatment सबसे पहले करना होगा। उसके बाद क्रैक्स को कम करने के लिए कुछ क्रीम्स हम इस्तेमाल करते हैं। हम यूजुअली यूरिया कॉन्टेनिंग मॉइस्चराइजर्स का ही इस्तेमाल करते हैं। कभी-कभी वहां पे एक्जिमा हो जाता है और बहुत ज्यादा खुजली होता है, जैसे इस पेशेंट में हुआ था, जिसको हम हाइपर केराटोटिक एक्जिमा बोलते हैं। तो उन सिचुएशंस में मैं टॉपिकल कॉर्टिकोस्टेरॉइड क्रीम और टॉपिकल एंटीबैक्टीरियल क्रीम का एक कॉम्बिनेशन क्रीम दिन में दो बार करके लगाने के लिए देता हूं। अब ये एक ऐसा केस है जिसमें बहुत आसानी से अच्छा रिजल्ट नहीं मिलता है। खासकर चौदह दिनों के अंदर इतना इंप्रूवमेंट तो सभी पेशेंट्स में बिल्कुल भी नहीं होता है। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, थोड़ा सा क्रीज के बाहर आके खेलना पड़ता है। I hope you can understand. वैसा out of the book treatment यहाँ पे मैं डिस्कस नहीं कर सकता। ये कौन से डॉक्टर कैसे इसको treatment करेंगे ये डॉक्टर टू डॉक्टर वेरी करता है। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलेंगे अगले वीडियो में। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। Take care.